नमस्कार दोस्तो जैसरी राम जैसरी बागिस और दामसरकार जैसरी बालाजी महराज की जैसरी सन्यासी बावा की तो दोस्तो स्वागत है आपका एक वार फिर से हमारे चैनल पर एक और नई वीडियो के साथ और आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी चीज की जो हर किसी क रसोई में आसानी से पाई जाती है अगर आप उसका उपाई कर देते हैं तो आप रात और रात अमीर बन सकते हैं साथ यह आपके उपर जितने भी संकट होते वैसे भी खतम हो जाते है और धन की कमी भी आपकी खतम हो जाती है तो चलिए जानते है वह कौन सी है वह चीज और उस उपाई को आपको कैसे करना है तो दोस्तों क्या आप विश्वास करेंगे कि आपके खाने का जाय का बढ़ाने वाली आपकी रशोई घर में रखी हुई एक छोटी स पैर पसार दिये है माता लक्षमी आपसे रूट गई है और नकारातमक उर्जा और नकारातमक सक्ती आपके घर में डेरा डाल कर बैठ गई है साथ ही कि आपके घर में कई सारी बिमारिया एक साथ ग्रेपर वेस्ट कर गई है और इन बिमारियों से निमटने का कोई रास्ता आ दाने रखे हुए हैं अगर हां तो आप खुश नसीब है क्योंकि काली मिर्च के दाने वो कमाल कर सकते हैं जिने देखने के बाद आप हैरान रहे जाएंगे और ऐसा कहना है बागेश और दाम सरकार यानी पंडित दिरेंदर केशन शास्त्री जी का गुरुजी का कहना है कि प तक हमारे साथ बने रहेगा लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पली चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि बागेश और दाम सरकार के और भी उपाया आपको देखने और सुनने को मिलते रहे तो दोस्तों बा करती हैं लेकिन गुरूजी का कहना है कि अगर हम पूरी आस्था और विश्वास के साथ कुछ विशेज हुपाई कर लेते हैं तो हम अपने जीवन में चल रही उतल-उतल को शांत कर सकते हैं और अपनी कुंडली के ग्रहों को श्यांत कर सकते हैं और इसके लिए हमारी रशोई गर में रखी वी काली मिर्च के छोटे-छोटे दाने विशेश लाबकारी शाबित होते हैं गुरू जी के अनुसार अगर आप एक महिला है तो अपने परिवार की और अपने पती की बलाई चाहती है तो उनकी तरक्की चाहती है उनको माला माल बनाना चाहती है तो आपको काली मिर्च के कुछ विशेश उपाय जरूर करने चाहिए तो ऐसे में बागेश और दामसरकार यानी पंडित दिरेंदिर केशन शास्त्री जीए का कहना है कि जो लोग कोई खास मनों कामना रखते है या फिर अपने जीवन में तरक्की पाना चाहते है उन्नती करना चाहते है ऐसे लोग यदि सूर्य देव को और फित किये जाने वाले पानी में साथ काली मिर्च के दाने डाल कर उने जल से अरध्य देते है तो वह अपने सभी कारियों में सफलता मिलने लग जाती उनका गर परिवार भी ठीक चलने लग जाता है साथ ही उनके उपर जितनी भी प्रेशानिया होती है वह भी खत्म होने लग जाती है जो विद्यार्थी प्रिक्षाव में बार-बार प्रियास करने के बाद भी सफल नहीं हो पा रहे है या फिर आपको आपकी मंद चाहिए नो पड़ता है तो वो लोग अगर तांबे के लोटे में कुछ काली मिर्च के दाने डाल कर पानी भर कर सूर्य देव को अरध्य देते हैं तो उन्हें सभी कारिये बनने लग जाते हैं उनकी सभी मनों कामनावियों की पूर्ती हो जाती है और अब मन में जो भी कारिया आप प्रशे शुपाय करना चाहते है तो आप मंगलवार वाले दिन एक पीपल का पत्ता लीजिए उन्हें द्यान रखे कि पीपल का पत्ता आपको तोड़कर नहीं लाना है या तो आप उन्हें एक दिन पहले तोड़कर रख दीजिए या फिर नीचे गिरा हुआ अगर आपक एक सुपारी दो काली मिर्च दो इलाइची रखकर जनेवल पेट दीजिए और पूजा करते समय से हनुमान जी के चरणों में रख दीजिए अब यह सिद किये हुए पीपल के पत्ते को आप अपने घर की तिजोरी में रख दीजिए हनुमान जी पर चड़ेने वाला सिंद उसको भी खतम कर सकते हैं तो अगर आप कुंडली में साड़े साती या डहिया का योग है तो सनीदेव आपको कश्ट दे रहा तो ऐसे में आपको एक काला कपड़ा लेना है काले कपड़े में आपको पांच काली मिर्च के दाने और 11 रूपे रखकर एक पोटली बना लेना इसे के साथ बागेश और दामसरकार यानी पंडित दीरेंदर किष्ण शास्त्री जी का कहना है कि अगर आपको सपलता नहीं मिल रही है आप बार बार किसी काम के लिए जाते हैं लेकिन आपको सपलता नहीं मिलती है या फिर कोई भी रुकावट आ जाती है इसे आपके काम में हाट डालते हैं आपका काम पूरा नहीं हो पाता है आपको ऐसे पलता का सामना करना पड़ता है तो ऐसे में आप जब भी किसी सुब काम के लिए गर से बाहर जाए तो अपने हातों में 11 दाने काली मिर्च के जरूर ले इसके बाद गर के मुख्य दरवाजे पर इन काली पैर इन काली मिर्च के उपर रखते हुए गर से बाहर निकल जाए ऐसा करने से आप जिस भी कारिया के लिए जाएंगे वैकारिया आपका जरूर ही सपल हो जाएगा एक उपर जलाकर प किसी बी कोने में एक मुठी के दिये में 7 काली मिर्च के दाने रखकर उसके उपर कपूर जलाकर छोड़ दे इसके दूएं को पूरे घर में दिखाए ऐसा करने से ना केवल आपके गर की नकारतम कुरज़ा का संचार भी होने लगेगा और आपके घर में जो वास्तु दोस होगा उसका भी अन्त हो जाएगा साथ ही किसी व्यक्ति को नजर लग जाती है या आपको ऐसा लगता है कि नजर दोष का परभाव आपके घर पर लगा दिया गया है तो ऐसे में आप एक मुठी काली मिर्च ले जिस व्यक्ति की उपन नजर्दोष का परवाव हो या अगर आपके घर पर नजर्दोष का परवाव है तो 11 बार या एकाली मिर्च के दाने का उतारा करके आप इसे घर के बाहर का पूर रखकर जला दे ऐसा करने से आपको नजर्दोष का अंत्र हो जाएगा इसे के साथ कहना है कि अगर आप अपने घर में दन प्यागमन के New York सफेल ना चाने परिवार की उनती होते हुए देखना चाहती है अपने पती को मावाल बनाना चाने लिए जाती है उन्हार को शैंबस को फाले मिर्च कर लेखे ऊपने चुरायं पर जाकर इन दोनों में आजाए ऐसा करने से आपको बहुत कम समय में धनलाब होने लगेगा साथ ही आपके परिवार की तरक्की के नए नए रास्ते भी खुलने लगेंगे अगर आप चाहते हैं कि आपके गर के परिवार के सदशों के उनती बनी रहे तो आपको यह उपाय जरूर ही करने चाहिए आ कि हार किसी का कामदंदाश अच्छे से चले और उन्हें किसी भी परिकार की समस्चाव का सामना ना करना पड़े तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बोक्स में जरूर बताइएगा साथ ही वीडियो को लाइक और सेर करना ना भू कर दे जैसरी राम जैसरी बागे सुर्दाम सरकार राम राम